अंडर 19 विश्व कप के अपने दूसरे मुकाबले में नेपाल Pakistan के साथ नजदीकी अंतर से मुकाबला हार जरूर गया, लेकिन नेपाल के युवाओं ने जिस तरह Pakistan की गेंदबाजी का सामना किया, जिस तरह Pakistan के बल्लेबाजों को एक-एक रन के लिए तरसाया, उसने ये बता दिया कि नेपाल की इस युवा टीम में मादा भी है और क्षमता भी है। जरूरत है उन्हें कड़े प्रशिक्षण की। पहले बल्लेबाजी करते हुए नेपाल ने जिस तरह से छोटी-छोटी ही सही लेकिन मजबूत साझेदारियां की, एक बार फिर कप्तान dev khanal अच्छी शुरुआत के बाद अपना विकेट फेंक कर वापस चले गए। इस बार अर्जुन कुमाल भी नहीं चले, आशीष त्रिपाठी। सबसे बड़ी बात यह है कि गुलशन झा एक बार फिर गेंद और बल्ले से फेल रहे। नेपाल की कभी गेंदबाजी चलती है तो कभी बल्लेबाजी, अगर दोनों एक साथ चल जाएं तो नतीजे कुछ और आ सकते हैं। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि आज Pakistan के साथ जहां यह मुकाबला एक तरफा माना जा रहा था, वहीं नेपाल के खिलाड़ियों ने अपने जोश और जज्बे से इस मुकाबले को Pakistan के लिए बेहद कठिन बना दिया। एक वक्त तो लगने लगा था कि कहीं नेपाल ये मुकाबला जीत ना जाए, लेकिन फिर आखिरी समय में ये मुकाबला Pakistan ने अपने नाम कर लिया, लेकिन सिर्फ दो ओवर पहले। ये बता रहा है कि नेपाल के युवा लड़कों ने किस तरह Pakistan को कड़ी चुनौती दी है। ऐसे में आगे के मुकाबले और दिलचस्प होंगे। Astitva News के लिए ब्यूरो रिपोर्ट।